नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का हमारे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं हूं श्यामानंद और आइए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं ईवीएस का जो क्लास सिक्स है। देखिए इससे पहले क्लास फाइव तक आप लोग को पूरा पूरा पढ़ा दिए थे। देखिए आज की सीरीज में शुरू करते हैं क्लास सिक्स ईवीएस का, जो सीट और यूपी टेट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं सब। देखिए इधर कुछ दिन मतलब कुछ दिन मतलब वीडियो आप लोग के लिए हम नहीं बना पा रहे थे, तो देखिए उसका रीज़न ये था ना कि मन कि हम क्लास ले रहे थे अनअकैडमी पर। तो देखिए हम ये विचार बनाए हैं कि अनअकैडमी पर जो क्लास ले रहे हैं तो उस पर ctet वाले के, के बच्चों को पढ़ाएंगे टेट वालों के लिए। और अब ये यूट्यूब पर जो भी मेरा वीडियो जाएगा ना वो सारा Supertet के लिए होगा। देखिए आज का तो ये क्लास देख लीजिए क्लास सिक्स ये ईवीएस का। इसके बाद देखिए जो कंटेंट की बात करें तो ctet और टेट से संबंधित सारा कंटेंट मेरा यूट्यूब पर पूरा वीडियो के तौर पर सब उसमें अवेलेबल है। और देखिए अब अनअकैडमी पर हम पढ़ाएंगे तो वहाँ टेट से संबंधित पढ़ाएंगे और यूट्यूब पर पढ़ाएंगे तो Supertet का सिलेबस पढ़ाएंगे। और कल से मेरा Supertet का क्लास भी एक एक, एक वीडियो के माध्यम से आप लोग को मिलता रहेगा यूट्यूब पर। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करके जो उसके बगल में बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लें, ताकि जैसे ही वीडियो जाए तुरंत आप लोग उसको देख लें। और देखिए आप लोगों से एक, एक रिक्वेस्ट ये भी है कि आप लोग हमको अनअकैडमी पर भी, भी फॉलो कर सकते हैं श्यामानंद के नाम से। देखिए टेट जो जो क्राइटेरिया है एग्जाम की टेट की, उसमें आप जाएंगे तो मेरा ना, नाम सर्च करेंगे तो आपको दिखाई दे देगा। और देखिए यदि आपको लोग लोग एक बात बता दें कि देखिए स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, देखिए मेरा जो अनअकैडमी का है ना प्रोफाइल, देखिए स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। तो यदि जैसे अनअकैडमी लर्निंग ऐप खोलेंगे तो वहाँ पर ये नाम मेरा सर्च करेंगे तो ये दिखाई देने लगेगा प्रोफाइल। तो यहाँ से नीचे आकर दो ऑप्शन देगा फॉलो का, तो वहाँ से हमको फॉलो कर लीजिएगा। देखिए अनअकैडमी पर मेरा प्रत्येक दिन दो बजे का Live Class होता है, एक एक घंटे का। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि सभी लोग उस क्लास में जुड़ने का प्रयास करें, क्योंकि उस देखिए उस क्लास के आ, आपको ना दो फ़ायदा है। एक तो आपको एकदम इंटरेक्शन करने का मौका मिलेगा एकदम Live Class में, और दूसरा है उसका जो Pdf होता है तुरंत आपको मिल जाएगा। और Pdf मिलने का भी दो तरीका होता है, जैसे हम जो भी लिखे हुए हैं उस पर ना सारा लिखा हुआ भी आप Pdf ले सकते हैं, या फिर जो हमारा कंटेंट है वो भी ले सकते हैं। और कंटेंट याद रखिएगा हम लोग तैयार करने के लिए बहुत दिन रात करते हैं मेहनत। तो वहाँ से आप लोग के लिए दो सारे दो मतलब इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जो फ़ायदा मिलेगा अनअकैडमी पर। तो अनअकैडमी का जो क्लास है दो बजे का, उसको ज़रूर ज्वाइन करें।
और देखिए उसमें आपको पूरा जो साइकोलॉजी का पार्ट होता है वो पूरा पढ़ा देंगे। उसके बाद फिर ईवीएस पढ़ाएंगे, फिर उसमें हिंदी पढ़ाएगी, फिर मैथ, तो पूरा टेट का सिलेबस उसमें पूरा पढ़ाएंगे। और लेकिन यूट्यूब पर आप Supertet का class चलाएंगे, ऐसा नहीं है कि यूट्यूब पर छोड़ देंगे, यूट्यूब पर भी मेरा class चलता रहेगा, लेकिन इस पर पढ़ाएंगे Supertet का, ताकि जो बच्चे मतलब अनअकैडमी पर पढ़ते हैं वो और जो बच्चे यूट्यूब पर पढ़ते हैं दोनों में क्या हो मतलब कॉमन ना हो पाए। और देखिए एक बात आप लोग के लिए ये बताएं कि यूट्यूब पर वीडियो हमेशा मिलता रहेगा, ऐसा नहीं कि यूट्यूब पर पढ़ाना हम, हम छोड़ देंगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है ना कि चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। और देखिए यदि आपको एक बात और बता दें कि अनअकैडमी इस समय की बात करें तो, तो इस समय अनअकैडमी पूरे भारत का सबसे बड़ा हो गया प्लेटफॉर्म। लर्निंग की बात करें तो उसमें आ, इस समय भारत में होने वाले सभी प्रकार के एग्जामों के उस पर तैयारी होती है। तो आप लोग यदि अनअकैडमी लर्निंग ऐप यदि इंस्टॉल नहीं किया मोबाइल में तो उसको इंस्टॉल कर लीजिए, और उसमें यदि आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहें तो, तो वहाँ से एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हैं। और एक बात और समझिए कि उसमें जो भी टीचर होते हैं पढ़ाने के लिए वो बहुत टॉप टॉप एडुकेटर होते हैं, तो इसलिए उन लोगों से पढ़ने में आपको और थोड़ा फ़ायदा होता है। हाँ चलिए शुरू करते हैं आज की class. देखिए आज की class बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ctet में जो आता है क्वेश्चन अधिकांशतः कुछ विशेष जो वृक्ष होते हैं या मतलब पौधों के नाम आते हैं उसके बारे में आपको पूरा बता देते हैं। देखिए जैसे समुद्रविद होते हैं, मतलब मरुद्भिद होते हैं, जलद्भिद होते हैं और लवणभिद होते हैं। ये जो अलग अलग में जो मतलब वृक्षों की उत्पत्ति होती है उनके बारे में विशेष तौर पर पढ़ना होता है। ctet में ये सब पौधों के नाम हमेशा पूछता है, हमेशा इधर उधर घुमा के किसी न किसी सेट में कुछ और पौधे का नाम पूछ देगा, किसी सेट में किसी और पौधे का नाम पूछ देगा। तो आज की सीरीज में पूरा इसको समझ लेंगे। और देखिए एक बात और बता दीजिए, ncert 3 4 5 का जो आसपास की किताब आती है ना, उसी का क्या होता है पूरा समग्र रूप होता है, उसी में ये सारे पौधों के नाम उसमें आपको दिए गए होते हैं। तो देखिए सबसे पहले देखते हैं जो जो हमारा पहला पौधा होता है वो क्या होता है, क्रोटन। कौन सा पौधा होता है, क्रोटन। देखिए कुछ विशेष पौधों में पहला था क्रोटन। देखिए इसके बारे में आपको पूरा जानकारी होना चाहिए, वरना ctet में यदि क्वेश्चन बना देगा तो आप समझ नहीं पाएंगे कि ये, ये पौधा होता क्या है। देखिए सबसे पहले यदि इसकी बात करते हैं तो, तो देखिए कि इसकी जो खासियत क्या होता है, देखिए देखिए क्रोटन यह पौधा यह बता देता है कि फसल को पानी चाहिए। देखिए यह यह क्या करता है, एक संकेतक के रूप में काम करता है। तो पहले समझ जाइए, ये संकेतक के रूप में काम करता है और यह बताता है कि, कि किसी भी वृक्ष को जो मतलब ये जब पानी चाहिए ना वो कब चाहिए। वो देखिए एक बात और समझ जाइए कि इस पौधे को मुख्य फसल के साथ बो दिया जाता है। और देखिए इस पौधे की जड़ें ज़मीन से ज़्यादा नीचे नहीं जाती हैं। जब इस पौधे की पत्तियां मुरझाने लगती हैं तो पता चल जाता है कि फसल को पानी की ज़रूरत है। देखिए यह पौधा होता क्या है, क्रोटन। क्रोटन पौधा देखिए, जैसे आप किसी भी द फसल का उत्पादन कर रहे हैं तो उसी के साथ इसको भी रोप देंगे, आप इसकी भी बुआई कर देते हैं। और देखिए यह क्या करता है, इंडिकेट करता है कि वहाँ स्थान पर जहाँ फसल आप रोपें वहाँ पर जल की की मात्रा है कि नहीं। जैसे ही यदि क्रोटन की पत्तियाँ सूखने लगती हैं तो तुरंत हम समझ जाते हैं कि नहीं, हमारे जो फसल है उसको तो पानी की आवश्यकता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है, इसको ध्यान में सेट रखिएगा। देखिए प्रत्येक जो पौधे बताएंगे ना उसकी जो खासियत होती है उसको ध्यान में रखिएगा। ये एग्जाम में आपको लोग आप लोगों के लिए देखने को जरूर मिलेगा इसे क्वेश्चन। तो ये हो गया आपका पौधा क्रोटन। अब देखिए अब आते हैं पौधा, देखिए तो थोड़ा इसका डायग्राम देख लीजिए। देखिए जो होता है ना पौधा क्रोटन, ये कई तरह का होता है। जैसे देखिए इसका रंग देखिए, देखिए इसका रंग ऐसा भी होता है, देखिए ऐसा भी होता है, जो इसके डिजाइनें होती है ना तो पत्तियों की वो भी अलग अलग होती हैं। देखिए इन सभी पत्तियों का नाम है क्रोटन। ये सभी जो पत्तियां होती हैं वो किसके पत्तियां होती हैं, पौधे के, क्रोटन पौधे के। लेकिन सभी पत्तियों की डिजाइनें अलग अलग है। ऐसा मत समझिएगा कि नहीं ये सभी पौधे अलग अलग हैं, इनकी पत्तियां अलग अलग है तो इनमें भिन्नता होती है। नहीं, सभी कौन से पौधे हुए हैं तो क्रोटन पौधे हैं सभी, आ इनकी पत्तियां अलग अलग होती हैं। देखिए डायग्राम भी आपको आप लोग के लिए दिखा दिए ताकि आप लोगों को एकदम स्पष्ट हो जाए कि नहीं ये पौधा क्या होता है क्रोटन। याद करिएगा यह इंडिकेटर के रूप में काम करता है, तो पानी को बताता है कि ज़मीन में पानी है कि नहीं है। हाँ, अब आते हैं देखिए अगला पौधा है पीपल। पीपल के बारे में आ, आप लोग भी जानते भी होंगे। देखिए पीपल क्या होता है, एक विशाल पेड़ होता है। देखिए हाँ, इस पेड़ की खासियत यह है कि यह 24 घंटे ऑक्सीजन देता है। सबसे तो इम्पोर्टेंट बात यह है। देखिए और कुछ जो ऐसे होते हैं ना पेड़ पौधे जो 24 घंटे ऑक्सीजन देते हैं, जैसे तुलसी हो गया एक आपका, एक पीपल हो गया, ये क्या करते हैं 24 घंटे देते हैं ऑक्सीजन। और देखिए 24 घंटे देते हैं ऑक्सीजन। और याद रखिएगा पीपल एक ऐसा वृक्ष होता है जो उसकी जो होती है ना तो पत्तियां हमेशा हिलती रहती हैं, हमेशा कंपन करती रहती हैं पीपल की, की, की पत्तियां। देखिए इसे क्या बोलते हैं, बोधि वृक्ष भी कहते हैं, क्योंकि गौतम बुद्ध ने इस वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त किया था। आप लोग भी जानते भी होंगे कि गौतम बुद्ध को, को ज्ञान की प्राप्ति किस वृक्ष के नीचे हुई थी, तो पीपल के वृक्ष के नीचे हुई थी, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, बोधि वृक्ष भी कहा जाता है पीपल को। देखिए इस वृक्ष की पत्तियां हमेशा हिलती रहती हैं, मतलब आप लोग को बताया ना है कि हमेशा क्या करती हैं, पत्तियां कंपन करती रहती हैं। अब आपसे क्वेश्चन पूछ देगा कि एक पीपल की पत्तियां कंपन करती रहती हैं तो उसका हाँ जो क्षमता होती है ना वो कितना डेसिबल होता है ध्वनि की क्षमता, तो याद रखिएगा 20 से 30 डेसिबल होता है, डीबी बोलते हैं, 20 से 30 डेसिबल के बीच में होता है। जो आवाज़ें होती है ना, जो पीपल के पत्तियों जब आपस में हिलती रहती हैं, जो आवाज़ करती रहती हैं, उसकी फ्रिक्वेंसी कितनी होती है, ती-, बीस से तीस डेसिबल के बीच में होता है। ये अपने दिमाग में, में बात सेट रखिएगा। अब देखते हैं, देखिए पीपल के बारे में आपको दिखाते हैं। देखिए जो पीपल का पत्ता होता है, देखिए इसी तरह का होता है और हमेशा कंपन करता रहता है। वो ये यदि हवा, हाँ हवा यदि चले या ना, तब भी इसकी पत्ती क्या होती हैं, आपस में कंपन करती रहती हैं। हाँ, तो ये तो हो गया आपका पीपल के बारे में। देखिए अब आते हैं अगला पौधा है बरगद है। देखिए बरगद के बारे में है तो देखिए यहाँ भी लिखा हुआ, थोड़ा सा इसको बड़ा करने, चलिए कोई दिक्कत नहीं, दिखाई दे रहा आसपास। देखिए बरगद क्या होता है, एक विशाल पेड़ है और देखिए हाँ इसके छत्र का फैलाव बहुत अधिक होता है बरगद के। और देखिए इस हाँ इसके छा इसके छत्र को सहारा देने के लिए इसकी शाखाओं की जड़ें निकलती हैं, जिसे स्तंभ या खंभा कहा जाता है। आप लोग जानते भी होंगे जो होता है बरगद, वो शाखाएँ इतनी लंबी लंबी निकली होती हैं कि पूरा ज़मीन पर आके इसको स्पर्श करती हैं। और देखिए इस पेड़ में ज़मीन के भीतर भी जड़ें होती हैं। देखिए इसकी जो जड़ें होती हैं वो ज़मीन के भीतर भी होती हैं और जो शाखाएँ भी होती हैं ना वो भी क्या होती हैं, और नीचे ज़मीन तक पूरा लंबी लंबी निकली होती हैं और उसे ही क्या बोलते हैं, स्तंभ कहा जाता है। उसे ही क्या बोलते हैं, स्तंभ। देखिए इसका डायग्राम यहाँ पर आप लोग के लिए, हाँ देखिए देख लीजिए ये बगल का डायग्राम है, एकदम ये भी विशालकाय पेड़ होता है। देखिए इसके अंदर जो ना, देखिए इसके अंदर तो इसकी जड़ें होती ही होती हैं, लेकिन जो इसके तनाएँ होती हैं ना वो भी ऊपर से क्या करती हैं, आके नीचे तक ज़मीन में जाके आके स्पर्श करती रहती हैं। याद करिएगा क्या होता है, ये बरगद होता है। अब देखते हैं, अब आते हैं अगला केला। देखिए केला भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है पौधा। देखिए केला में जो होती है ना तनाएँ, वो क्या होती हैं, शाख के रूप में होती हैं। शाख देखिए दिया हुआ है कि केला पेड़ नहीं क्या है, शाख है, क्योंकि इस, इसका तना हरा एवं कमज़ोर होता है। आप लोग भी जानते होंगे कि जो, जो, जो केला का जो तना होता है वो बहुत दुर्बल होता है, तो उसे क्या बोलते हैं, शाख बोलते हैं वो। और देखिए केला फल, केला के फल एवं फूल दोनों खाए जाते हैं। तो ये तो आप लोग जान, जानते हैं कि क्या होता है, केला के फल और फूल दोनों खाए जाते हैं। अब देखते हैं, देखिए जब अगला पौधा है नेफंथिस या घटपर्णी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है सीड के लिए, तो समझिए कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हमेशा इसे क्वेश्चन आते रहते हैं। ईवीएस की बात करें तो हमेशा ये क्या दो क्वेश्चन इससे इससे आपको जरूर देखने के लिए मिलेगा, एकदम श्योर है। देखिए हाँ, अब देखिए थोड़ा सा, हाँ देखते हैं नेफेंथिस या घटपर्णी पौधा क्या बोलते हैं। यह देखिए कीट भक्षी पौधा होता है। हाँ, कि, क्या बोलते हैं इसको, कीट भक्षी पौधा, मतलब यह कीटों को खाता है। देखिए यह कीट भ-, ये कीट भक्षी या कीड़े मकोड़े को खाने वाला पौधा होता है। यह कीड़े मकोड़ों के अलावा मेढकों, चूहों एवं छोटे जीवों को भी खा जाता है। याद, याद करिएगा, यह एक ऐसा होता है पौधा जो छोटे छोटे कीड़ों को खाता है, जैसे मेढक हुआ, चूहा हुआ और छोटे कीड़ों को ये क्या करता है, खाता रहता है। देखिए हाँ हाँ, इसके बारे में थोड़ा सा विस्तार से पूरा पढ़ लीजिए, तब उसके बाद इसका डायग्राम भी दिखा देंगे कि मतलब कैसा होता है यह, यह पौधा। देखिए इसमें प्रकाश संश्लेषण होता है, परंतु नाइट्रोजन प्राप्त करने के लिए यह कीड़े मकोड़े एवं अन्य छोटे जीवों का शिकार करता है। यदि आपसे कोई क्वेश्चन पूछ देगा कि जो पेड़ पौधे होते हैं नाइट्रोजन कहाँ से प्राप्त करते हैं, तो आप क्या बताएंगे, ज़मीन के अंदर से। कहाँ से प्राप्त करते हैं, ज़मीन के अंदर से या मिट्टी से। लेकिन जो यह पौधा होता है ना, कीट, कीटभक्षी पौधा या नेफेंथिस या घटपर्णी, देखिए इसके तीनों नाम है, नेफेंथिस पौधा, घटपर्णी या कीटभक्षी पौधा। और यह देखिए इसमें जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है तो इसमें नाइट्रोजन की प्राप्ति के लिए क्या करता है पौधा, कीटों को खाता है, कीड़े मकोड़ों को खाता है, उनसे नाइट्रोजन की प्राप्ति करता है। देखिए यह लंबे हाँ घड़े जैसा होता है जिसके ऊपर द पत्तीनुमा ढक्कन लगा होता है। याद करिएगा इसके बारे में। देखिए वो ऐसे क्या करता है, ऐसे ऊपर ढक्कन की तरह होता है और पूरा इसका आकार कैसा होता है तो घड़े के समान होता है, ऊपर से एक ढक्कन भी लगा होता है। देखिए इसमें से खास खुशबू निकलती है जिसे कीड़े मकोड़े इसकी तरफ क्या होती है, आकर्षित होकर घड़े में फंस जाते हैं। देखिए यह जो पौधा होता है ना, ये, ये क्या करता है, खुशबू छोड़ता रहता है। इंपॉर्टेंट क्या करता है, ये बहुत अच्छी अच्छी गंध निकालता रहता है और इसी गंध को ना कीड़े मकोड़े देखकर इस तरह क्या इसकी तरफ क्या होते हैं, आकर्षित हो जाते हैं। और जैसे ही आते हैं तो क्या होते हैं, इसके घड़े में फंस जाते हैं और इसका शिकार बन जाते हैं। देखिए यह पौधा कहाँ कहाँ भारत में है, तो ये भारत में मेघालय और विश्व में ऑस्ट्रेलिया और इंडोनेशिया में पाया जाता है। याद करिएगा भारत में कहाँ ये पाया जाता है, तो मेघालय में, और विश्व में ऑस्ट्रेलिया और इंडोनेशिया में पाया जाता है। देखिए इसका आपको डायग्राम दिखाते हैं। देखिए देखिए ये देख लीजिए डायग्राम, इसी को बोलते हैं कीट भक्षी पौधा या नेफेंथिस पौधा या घटपर्णी पौधा। इसका डायग्राम देखिए ऐसा होता है। देखिए इसके ऊपर देख रहे हैं एक, एक ढक्कन की तरह लगा होता है और ये इसका आकार कैसा होता है तो एक घड़े के समान इसका आकार होता है। या याद रखिएगा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है ctet में, तो ये हमेशा किसी न किसी सेट में इसे क्वेश्चन जरूर आपसे मतलब पूछ लेता है, क्योंकि ये ncert में भी दिया हुआ है कीट भक्षी पौधा, या इसी को शिकारी पौधा भाई भी हर जगह नाम देते हैं कि मतलब कीड़े मकोड़ों का शिकार करता है तो इसी को बोलते हैं शिकारी पौधा भी कहा जाता है।
हाँ, अब आ देखिए इस बात है रेगिस्तानी याक, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अभी ये दिसंबर में जो जो एग्जाम होता है उसी में ये दिया हुआ था। देखिए रेगिस्तानी याक ये क्या होता है पौधा, ये ऑस्ट्रेलिया के रेगिस्तान में पाया पाया जाता है। देखिए इस पेड़ की ना ऊंचाई, हम्म, देखिए इस पेड़ की ऊंचाई लगभग चार मीटर तक होती है। कितनी होती है? चार मीटर तक होती है। और देखिए इसकी जड़ें बहुत गहरी होती है परंतु पत्तियां कम होती हैं। देखिए जो इसकी जड़ें होती हैं ना रेगिस्तानी याक की क्या होती हैं, बहुत अंदर तक होती हैं, लेकिन जो इसकी पत्तियाँ क्या होती हैं तो बहुत कम होती हैं पत्तियाँ इसके। और देखिए इस जड़ें इसकी जड़ें वृक्ष की ऊंचाई के लगभग तीस गुनी गहराई तक चली जाती हैं। देखिए इसकी जो लंबाई होती है कितनी होती है, चार मीटर की होती है, लेकिन जो इसकी जड़ें होती हैं जो ज़मीन के अंदर जाती हैं वो लगभग तीस गुना, मतलब ये यदि चार मीटर की लंबाई का, का पेड़ है कोई रेगिस्तानी याक, तो इसकी जड़ें कितनी होगी, तो एक सौ बीस मीटर तक अंदर जाती हैं ज़मीन के अंदर। और देखिए और याद करिएगा जब इतनी गहराई तक इसकी हाँ जड़ें होती हैं तो इसकी जड़ों में क्या इकट्ठा होता है, पानी। देखिए क्या होता है इकट्ठा, इसके तनों में क्या जमा होता है, पानी जमा होता है। और यदि किसी क्षेत्र में पानी की कमी होती है तो इसके जड़ों से ही पानी को निकाला जाता है, पाइप लगाकर इसके जड़ से पानी को निकाला जाता है। याद करिएगा इसके जड़ों में क्या रहता है, पानी रहता है। इसको दिमाग में सेट रखिएगा। देखिए हाँ, जब इस क्षेत्र में में पानी की कमी होती है तब यहाँ के निवासी इसके तनों के अंदर पतला पाइप डालकर पानी निकाल लेते हैं, क्योंकि यह यह इस, इसकी जो जड़ें होती हैं वो पानी का स्टोर करती हैं, इसलिए इस, इसकी जड़ों से क्या करते हैं, पानी को निकाला जा सकता है। ये होता है रेगिस्तानी या कहाँ पाया जाता है, तो ऑस्ट्रेलिया के रेगिस्तानों में पाया जाता है। इसको ध्यान में सेट रखिएगा। हाँ देखिए इसका भी आ, आपको दिखा दे। देखिए भी होता है इसका डायग्राम, देखिए ऐसा होता है रेगिस्तानी याक का डायग्राम कैसा होता है, तो ऐसा होता है। देखिए इसकी जो पत्तियां बहुत कम होती हैं, जो देखिए इसकी लंबाई ना बहुत छोटे छोटे होते हैं, लेकिन जो जो इसकी जड़ें होती हैं कम से कम तीस गुना अधिक ज़मीन के अंदर तक गई होती हैं, और इसलिए इन इसकी जो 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 जड़ें होती हैं पानी को स्टोर की रहती हैं, और यदि जब भी कहीं पानी की आवश्यकता होती है तो इसकी जड़ों से क्या करते हैं, पानी निकाल लेते हैं। देखिए अब आते हैं पौधा खेजड़ी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये भी पौधा खेजड़ी। देखिए ये भी क्या होता है, यह भारत के रेगिस्तान में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है, भारत के रेगिस्तान में, में पाया जाता है। इसकी लकड़ी में कीड़ा नहीं लगता है, याद करिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए आजकल जो जो भी मतलब द कारपेंटर में जो भी ये सब ये सब काम होते हैं, हाँ देखिए जैसे जो भी खिड़की बनता है या फिर किसकी आ, दो नहीं बोलते हैं ये क्या बोलते हैं चारपाई बनते हैं, या फिर जो भी मतलब यदि घरों में लकड़ियों का इस्तेमाल होता है या फिर कहीं भी, तो देखिए तो तो उसमें उसमें अधिकांशतः किस प्रकार की लकड़ी लकड़ी का प्रयोग करते हैं, तो खेजड़ी का। किसका प्रयोग करते हैं, खेजड़ी का। ये इस, इसकी जो लकड़ी होती है ना वो क्या होती है, इसमें कभी भी कीड़ा नहीं लगता है। याद रखिएगा, जहाँ भी यदि कभी कहीं भी इस्तेमाल करना हो लकड़ी का तो हमेशा अधिकांशतः लोग लोग किसकी लकड़ी का प्रीफर करते हैं, तो खेजड़ी का, क्योंकि इसकी क्या होती है, लकड़ी में कभी भी कीड़ा नहीं पड़ता है। ठीक है, इसकी हाँ फलियों की सब्जी भी भी बनती है। देखिए इसके फलियों की सब्जी राजस्थान में तो बड़, तो बड़ा फेमस है। कि देखिए इसकी फलियाँ क्या होती है, छोटी छोटी होती हैं, जिससे का क्या बनता है, सब्जी बन बनाया जाता है। और जो इसके जो वृक्ष होते हैं ना खेजड़ी, उसके जो छाल होती है उसका दवा के रूप में भी प्रयोग करता है। देखिए इसकी छाल दवा के रूप में भी, भी प्रयोग करते हैं। और देखिए हाँ अब क्या है कि देखिए एक मिनट रुक जाइए। हाँ अब क्या है देखिए इससे ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। देखिए जो जो इसकी क्षमता होती है खेजड़ी की, वो देखिए रेगिस्तान में जमता है तो आप लोगों को ऐसे भी तो स्पष्ट हो होना चाहिए कि जब रेगिस्तान में है तो ऐसे पौधे को अधिक पानी की आवश्यकता नहीं होती है। बहुत कम पानी भी क्या होते हैं, ये अच्छे से जमे होते हैं। देखिए और यह पौधा की बस एक खास याद रखिएगा, इसका अधिकांशतः प्रयोग क्या का कहाँ करते हैं, तो फर्नीचर कार्य में करते हैं, क्योंकि इसकी जो लकड़ियाँ होती हैं वो उसमें कीड़ा कभी भी नहीं पड़ता है। इसको ध्यान में सेट रखिएगा। देखिए आपको इसका डायग्राम दिखा देते हैं कि इसका देखिए कैसा होता है। देखिए ये आपके सामने है। हाँ तो कैसा पौधा है ये, तो खेजड़ी पौधा है। देखिए जो रेगिस्तान में उगता है, देख रहे हैं इसका पौधा का डायग्राम। देखिए डायग्राम हम आप लोग के लिए इसीलिए दिखाया था कि आप लोगों को ये स्पष्ट एकदम क्लियर हो जाए कि ये इसकी आकृति कैसे होती है, जो पौधे होते हैं ये ये कैसे दिखते हैं। देखिए ये यही पौधा है खेजड़ी, जिसकी लकड़ियों में क्या करते हैं, कभी भी कीड़ा नहीं पड़ते हैं। देखिए जो इसके छोटे छोटे होते हैं ना फल कलियाँ, उसी की, की क्या बनती है, सब्जियाँ बनती हैं। और जो इसको जो छाल होती है ना, इसकी जो तनाव के छाल होते हैं उसका प्रयोग दवा में भी किया जाता है। और इसको तो पानी की अधिकांश मात्रा आवश्यकता नहीं होती है, इसको दिमाग में सेट रखिएगा। अब देखते हैं, देखिए अगला पौधा है नीम। ये भी जानते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए नीम यह क्या है, एक द पतझड़ वृक्ष होती है। मतलब ये एक आ, साल में जो नीम होती है एक आ, कम से कम एक बार जो अपने पत्तियों को, को क्या कर देती है, पूरा गिरा देती हैं, इसलिए इसे क्या बोलते हैं, द पतझड़ का वृक्ष कहा जाता है। देखिए इसमें हाँ द मूसला जड़ होती है। देखिए जड़ दो प्रकार की होती है, एक अपस्थानिक जड़, एक मूसलाधार जड़, तो दो प्रकार की होती हैं। तो इसकी जड़ कैसे होती है, तो हम मूसला जड़ होती हैं। देखिए इसके फल को निम्बोली कहते हैं। क्या बोलते हैं, याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है, निम्बोली कहते हैं। जो जो नीम की जो होती है छोटे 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 जो उसके फल होते हैं उसे क्या बोलते हैं, निम्बोली कहा जाता है। आयुर्वेद के अनुसार यह एक बहुत उपयोगी वृक्ष होता है। आप लोग भी जानते हैं कि जो नीम का पौधा होता है इसका प्रयोग औषधि बनाने में बहुत अधिकांश मात्रा में करते हैं। देखिए इसके उपयोग से रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है एवं आ, कई बीमारियों में क्या करती है, यह उपयोगी होती है। देखिए और क्या यह एक जैविक कीटनाशक उत्पादक के रूप में भी माना जाता है। आप लोग जानते भी हैं कि यदि कहीं भी कीड़ा को यदि मारना होता है तो हमेशा वहाँ नीम का तेल प्रयोग करते हैं या फिर नीम के जो जो बीज का जो पिसा हुआ मात्रा होता है उसका प्रयोग करते हैं। यदि हमारे शरीर में भी यदि यदि हमारे ब्लड को यदि शुद्ध करना हो तो लोग नीम की जो पत्तियाँ चबाते हैं या उसका भी सेवन करते हैं, तो ये भी, भी बहुत काम करता है कि ये क्या करता है, जैविक कीटनाशक के उत्पादक के रूप में भी काम करता है ये नीम। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है ये नीम का वृक्ष। और देखिए एक एक बात याद रखिएगा, इसका जो जड़ होता है ना वो कैसे होते हैं, तो द मूसलाधार जड़ होते हैं ये। हाँ, अब देते हैं अगला तुलसी। देखिए तुलसी क्या होता है, तो यह एक शाक है। देखिए भारतीय संस्कृति में इसको तो पूजनीय माना जाता है। आप लोग जानते भी हैं हैं कि तुलसी और पीपल इन दोनों वृक्षों की अधिकांशतः जगह क्या करते हैं लोग, पूजा करते हैं, इसलिए इसको तो पूजनीय वृक्ष भी कहा जाता है। और देखिए तुलसी को क्या बोलते हैं, तो इसके औषधि गुणों के कारण इसको जड़ी बूटियों की रानी भी कहा जाता है। इसको याद रखिएगा, इसको जड़ी बूटियों की रानी कहते हैं। क्यों कहते हैं, तो क्योंकि इसकी जो पत्तियां होती हैं उसका अधिकांशतः प्रयोग हाँ औषधि बनाने में करते हैं। और आप लोग जानते भी होंगे कि जो इसकी पत्तियाँ होती हैं वो सामान्य हाँ खांसी जुकाम, सामान्य यदि किसी को बुखार है तो उसके सेवन में भी इसका, उसके इलाज के लिए इसका सेवन करते हैं तुलसी के पत्तियों का। तो ये दिमाग में सेट रखिएगा। और देखिए हाँ तुलसी का वृक्ष आप, आप लोग ने देखिए सामने लेकर आ गए। देखिए तुलसी के वृक्ष के बारे में थोड़ा सा एक, एक, एक बात और जान जाइए कि जो इसकी पत्तियाँ होती हैं ना वो सामान्य बुखार में भी बहुत करती हैं लाभदायक, सामान्य जुकाम में भी करती हैं लाभदायक, खांसी के लिए भी करती हैं लाभदायक। देखिए इस समय जो कोरोना का प्रकोप चल रहा है तो सभी लोग क्या बोलते हैं कि सभी लोग आदि तुलसी की पत्ती का यदि हाँ बना बना के चाय के रूप में पिए तो वो इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रांग करता है। तो ये इसकी जो पत्तियाँ होती हैं ना वो मानव जीवन के लिए बहुत लाभकारी होती हैं, इसलिए इसको जड़ी बूटियों की रानी कहा जाता है। ये दिमाग में सेट रखिएगा। देखिए अब आते हैं हाँ थोड़ा सा इसके बारे में और देखिए कि यह कैंसर, दंत रोग, श्वास संबंधी रोग एवं सर्दी जुकाम में अत्यंत फायदेमंद होता है। ये, ये, ये आप लोग जानते हैं कि जो तुलसी का पौधा होता है वो कैंसर रोगों के लिए, दंत रोग के लिए, दांत रोग के लिए। देखिए जब किसी के दांत में दर्द होता है तो लोग तुलसी का तेल अपने दांत में डालते हैं। श्वास संबंधी रोग जो होता है ना, रेस्पिरेटरी सिस्टम, जो देखिए जो जिन लोग को कोरोना हो जा रहा है उन लोगों के लिए सबसे बड़ी समस्या क्या होती है, सांस लेने में समस्या होने लगती है। तो इसी के इसी के इलाज के लिए लोग हॉस्पिटल में जाते हैं। तो देखिए यदि आप तुलसी के पत्ते का लगातार सेवन करें तो इस तरह की बीमारी आपको जल्दी नहीं पकड़ती है। और देखिए सर्दी जुकाम में भी क्या करता है, फ़ायदेमंद होता है।
अब देखिए अब आते हैं क्षेत्र के आधार पर पौधों के प्रकार। देखिए देखिए क्षेत्र के आधार पर पौधे के प्रकार की बात करें तो देखिए पहला आता है द मरुद्भिद पौधा। क्या बोलते हैं इसको? मरुद, मतलब द मरुस्थलीय पौधा होता है। देखिए जैसे ये पौधे द मरुस्थल मतलब रेगिस्तान क्षेत्रों में पाए जाते हैं। इनकी जड़ें लंबी होती है। देखिए रेगिस्तान में जो भी पौधे उगते हैं उन, उनकी जड़ें क्या होती है? सामान्यतः लंबी होती हैं। इनमें पत्तियां छोटी छोटी होती हैं या फिर पत्तियों पत्तियां कांटों के रूप में रहती है जिससे वाष्पोत्सर्जन कम हो। जैसे नागफनी होता है, नागफनी को क्या बोलते हैं? कैक्टस में देखिए तना हरा एवं गुदेदार होता है और मोमी परत से ढका होता है। इसमें तना ही प्रकाश संश्लेषण करता है। देखिए जो नागफनी पौधा होता है वो उसी को बोलते हैं कैक्टस पौधा। इसमें ना तो पत्तियां अधिकांशतः कहाँ होती हैं? जो वो तने के रूप में होती हैं, पत्तियां होती हैं जिस पर कांटे लगे होते हैं। और जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है ना वो अधिकांश तो पौधे का कौन सा भाग करता है? तो तना करता है। कौन सा करता है? तो तना करता है। तो इसको ध्यान में सेट रखिएगा। जैसे देखिए यदि बात करेंगे द मरुद्भिद क्षेत्रों में कौन से पौधे उगते हैं तो बबूल है, कीकड़ है और कैक्टस। इसको याद रखिएगा बबूल, कीकड़ और कैक्टस, ये जो पौधे होते हैं वो इन्हें क्या बोलते हैं? द मरुद्भिद पौधा कहा जाता है। हाँ देखिए अब आते हैं अगला समोद्भिद पौधा। क्या होता है समोद्भिद पौधा? देखिए ये पौधे ऐसे होते हैं जो पौधे खेती योग्य ज़मीन में पाए जाते हैं और इनमें तना ठोस एवं शाखायुक्त होती है। देखिए याद करिएगा समोद्भिद जो पौधा होता है ना, जो हमारा तो फसल होता है ना, वनस्पतियाँ, उन्हें ही बोलते हैं समोद्भिद पौधा। ये बस ये मोटा मोटी में याद करिएगा। जो हमारी द फसल होती हैं, जो गेहूं की, धान की, मक्का की, तो इन्हें ही क्या बोलते हैं? समोद्भिद पौधा। मतलब ये खेती योग्य भूमि पर इसको उगाया जाता है। इसमें देखिए इनमें तना ठोस एवं शाखायुक्त होते हैं। इनमें पत्ते साधारणतः बड़े, चौड़े, पतले एवं भिन्न आकार के होते हैं। देखिए जैसे मक्का, मटर, गेहूं, धान इत्यादि, ये सब क्या हो गया आपके समोद्भिद पौधों के उदाहरण हो गए। अब देखते हैं, देखिए आगे आते हैं। देखिए पौधा क्या है? जलोद्भिद पौधा, जो जल में उगते हैं उसे क्या बोलते हैं? जलोद्भिद पौधा। देखिए इनमें कौन कौन से पौधे का नाम आता है? देखिए ये पौधे जल या हाँ पानी में पाए जाते हैं। इनमें जड़ तंत्र कम विकसित होता है। आप लोग जानते हैं कि जो पौधे द पानी में उगते हैं उनका जड़ क्या होता है? अधिकांश विकसित नहीं होता है, वो पानी में में क्या होते हैं? फैले होते हैं। देखिए इनमें पत्तियों पर मोमी परत होती है जैसे कमल। और देखिए जल मग्न पौधे में पत्तियां पतली एवं संकरी होती हैं जैसे हाइड्रिला। हाइड्रिला की क्या होती हैं? पत्तियां पतली और संकरी होती हैं। और देखिए जलोद्भिद पौधे में कौन कौन सा नाम आता है? तो एक आता है कमल, एक है एक है जल लिली है, फिर हाइड्रिलिया है। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम आता है हाइड्रिलिया। क्वेश्चन पूछ देता है आपसे कि इनमें से कौन सा पौधा जलोद्भिद है, तो याद रखिएगा हाइड्रिलिया, जल लिली और कमल, इन ये तीनों कहाँ उगते हैं? जल में उगते हैं, तो इसलिए इन्हें क्या बोलते हैं? जलोद्भिद पौधा कहा जाता है। अब देखते हैं, देखिए अब आते हैं अगला लवणविद पौधा। देखिए इसे क्या बोलते हैं, ये द पौधे दलदली क्षेत्रों में, में पाए जाते हैं। इन पौधों में जड़ें जमीन के ऊपर और निकली होती है ताकि वे वायु ले सके। देखिए लवणविद पौधे कहाँ पाए जाते हैं, तो दलदली क्षेत्र में पाए जाते हैं। और ये सब ऐसे पौधे होते हैं जिनकी जड़ें ना जमीन के ऊपरी भाग पर अधिकांश फैले होते हैं ताकि वो क्या करें, वायु ले सकें। देखिए जैसे हाँ क्या बोलते हैं, मैंग्रोव वन या सुंदरी वन, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैंग्रोव वन कोई क्या बोलते हैं, सुंदरी वन। और ये वन क्या कहलाते हैं, तो लवणविद पौधे कहलाते हैं, इसको ये याद रखिएगा। देखिए अगला है आतपोदविद या हाँ हेलियोफाइट्स या सूर्य प्रकाश प्रेमी। सूर्य सूर्य प्रेमी बस समझिएगा, सूर्य प्रेमी जो होते हैं ना पौधे, उस, उसी को बोलते हैं आतपोदविद या हेलियोफाइट्स पौधे बोलते हैं। देखिए हाँ सूर्य प्रेमी का मतलब कि यह केवल सूर्य के प्रकाश में अच्छी तरह से विकसित होते हैं। जैसे आप लोग जानते हैं ना सूरजमुखी होता है, वो सूर्य के प्रकाश में क्या करता है, अच्छे से फैला होता है। देखिए यह द पर्वतीय चारागाह, चारागाह एवं घास स्थल आदि में पाए जाते हैं। यदि एग्जाम्पल की बात करें, करेंगे तो क्या बताएंगे, मूलिन पौधा होता है, गुलाब होता है, सूरजमुखी होता है। ये सब ऐसे पौधे होते हैं जो सूर्य की उपस्थिति में क्या होते हैं, अच्छे से पूरा मतलब हरे भरे होते हैं। जैसे सूर्य का प्रकाश डूबता है तो क्या होते हैं, ये इनके अंदर धीरे धीरे एकदम मुरझाना शुरू हो जाते हैं ये, तो इसलिए इनको सूर्य प्रेमी भी या सूर्य प्रकाश का प्रेमी भी, भी पौधा कहा जाता है। एक अगला है स्कियोफाइट्स। देखिए ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है पौधा, स्कियोफाइट्स पौधा। ये देखिए यह पौधे ऐसे होते हैं जो, जो कहाँ उगते हैं, जहाँ पर सूर्य के प्रकाश की मात्रा अधिकांश नहीं पहुँचती है ना, वहाँ पर ऐसे वृक्ष होते हैं जो जिन्हें क्या बोलते हैं, स्कियोफाइट्स। देखिए यह छाया में उगते हैं। कहाँ उगते हैं ये, तो कहाँ उगते हैं, तो ये छाया में उगते हैं। जैसे यदि एग्जाम्पल की बात करेगा तो क्या बताएंगे, ऑर्किड हुआ, फर्न हुआ और काली मिर्च हुआ, ये सब क्या कहलाते हैं, स्कियोफाइट्स पौधे कहलाते हैं। जो क्या होते हैं, जहाँ सूर्य का प्रकाश बहुत कम पहुँचता है वहाँ पर ऐसे पौधे उगते हैं। तो आज की सीरीज में बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज हुआ, आज का समाप्त हो गया। फिर इसके बाद आप लोगों के लिए Supertet का भी class लेकर आएंगे, एक एक वीडियो आपको मिलता रहेगा, पूरा टॉपिक पढ़ाएंगे Supertet का, जितना भी सब्जेक्ट उसमें आता है पूरा टॉपिक धीरे धीरे video के तौर पर आपको मिलता रहेगा। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thanks.